Good morning friends, online learning steno channel में आप सभी का स्वागत है। सौ शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय डिक्टेशन स्टार्ट। रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति ने इस बार भी नीतिगत दरों में बदलाव नहीं किया। विराम यह लगातार आठवां मौका है जब रेपो और रिवर्स रेपो दर को पूर्व स्तर पर रखा गया है। विराम यह इस बात का स्पष्ट संकेत है कि केंद्रीय बैंक अभी दरों में उदार रुख बनाए रखने के पक्ष में है। विराम नीतिगत दरें 2001 के बाद से सबसे निचले स्तर पर बनी हुई हैं। विराम अभी रेपो दर चार फीसद और रिवर्स रेपो दर तीन दशमलव तीन पाँच फीसद है। विराम हालांकि दरों को बहुत लंबे समय तक इतने न्यूनतम स्तर पर बनाए रखना भी संभव नहीं है। विराम मौद्रिक नीति समिति ने यह संकेत भी दे दिया है कि आने वाले दिनों में वह उन प्रोत्साहन उपायों को वापस लेने का भी काम शुरू कर सकती है जो महामारी से अर्थव्यवस्था को उबारने के लिए किए गए थे। विराम जाहिर है कोमा अगली बैठक में नीतिगत दरों में वृद्धि को लेकर कोई राय बने। विराम फिलहाल रेपो और रिवर्स रेपो दर बदलाव नहीं करने का फैसला इसलिए भी लिया गया है ताकि बैंक कर्ज कम ब्याज दरों पर ही मिलते रहे। विराम त्योहारी मौसम में लोग घर कोमा गाड़ी और कई तरह का सामान खरीदते हैं और इससे बाजार में तेजी का रुख बनता है। विराम अगर कर्ज सस्ते रहेंगे तो बाजार में मांग बनाने में मदद मिलेगी। विराम पैरा। पिछले 20 महीनों में रिजर्व बैंक का जोर महामारी से ध्वस्त अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने में रहा है। विराम इसके लिए बैंक ने कई बड़े कदम उठाए कोमा उद्योगों को राहत दी कोमा बैंकों को नकदी मुहैया करवाई कोमा खास तौर से छोटे और मझोले उद्योगों के लिए कर्ज सस्ता किया ताकि पूर्णबंदी के कारण बंद हो चुके उद्योग फिर से काम शुरू कर सकें विराम। इसके साथ ही केंद्रीय बैंक की चिंता महंगाई को लेकर भी कम नहीं दिखी विराम। महंगाई बेकाबू होने की वजह से भी नीतिगत दरों में वृद्धि करना संकट को और बढ़ाना ही होता विराम। हालांकि अर्थव्यवस्था में अब सुधार के संकेत दिखने लगे हैं विराम। लेकिन अभी भी सबसे बड़ा संकट मांग और उत्पादन का बना हुआ है विराम। रिजर्व बैंक खुद मान रहा है कि उत्पादन अभी भी महामारी के पहले वाली स्थिति में नहीं आया है विराम। इसके साथ बाजारों में मांग भी नहीं है विराम। मांग और उत्पादन में सुस्ती छाई रहना चिंता पैदा करती है विराम। अभी भी जो लोग खरीद कर रहे हैं वे बहुत ज़रूरी होने का ही पैसा निकाल रहे हैं विराम। यानी लोगों के पास पैसे का संकट अभी भी है विराम। इसलिए रिजर्व बैंक के सामने बड़ी चुनौती मांग कोमा उत्पादन और खपत के चक्र को फिर से चलाने की है विराम। पैरा। महंगाई भी चिंता का बड़ा कारण बनी हुई है विराम। रिजर्व बैंक का अनुमान है कि अगले साल मार्च तक मुख्य मुद्रास्फीति पाँच दशमलव तीन फीसद रहेगी कोमा जिसका पहले पाँच दशमलव सात फीसद रहने का अनुमान था विराम। यानी आने वाले वक्त में भी महंगाई से राहत मिलने के आसार नहीं लग रहे विराम। पेट्रोल कोमा डीजल और रसोई गैस के लगातार बढ़ते दाम आग में घी का काम कर रहे हैं विराम। पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ने से हर चीज़ महंगी होती जा रही है विराम। ऐसा नहीं कि पेट्रोल और डीजल के बढ़ते दामों से रिजर्व बैंक परेशान नहीं है विराम। वह खुद मान रहा है कि इन दोनों उत्पादों के दाम बढ़ने से जो महंगाई बढ़ रही है कॉमा उससे आमजन का जीना मुहाल हो गया है विराम। इन दोनों उत्पादों पर शुल्कों में कटौती के लिए वह केंद्र से कह भी चुका है विराम। लेकिन केंद्र और राज्य इस मुद्दे पर जिस तरह की चुप्पी साधे हुए हैं कॉमा वह संकट को दिनों दिन गंभीर ही बना रही है विराम। पैरा। लखीमपुर खीरी मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने उत्तर प्रदेश प्रशासन के रवैये पर उचित ही नाराजगी जाहिर की है विराम। इस मामले का संज्ञान खुद प्रधान न्यायाधीश ने लिया और कुछ वकीलों की लिखी चिट्ठी को याचिका मानते हुए उस पर सुनवाई शुरू की है विराम। एक दिन पहले अदालत ने उत्तर प्रदेश सरकार से कहा था कि वह अपना पक्ष रखे विराम। शुक्रवार को मामले की सुनवाई करते हुए प्रधान न्यायाधीश ने स्पष्ट कहा कि वे उत्तर प्रदेश प्रशासन की कार्रवाई से संतुष्ट नहीं हैं विराम। क्या वजह है कि पाँच दिन बीत जाने के बाद भी पुलिस अब तक आरोपी को गिरफ्तार नहीं कर पाई है विराम। क्या ऐसे ही किसी दूसरे मामले में भी वह कर सकती थी विराम। जैसे ही सर्वोच्च न्यायालय ने इस मामले का संज्ञान लिया कॉमा उत्तर प्रदेश पुलिस मुख्य आरोपी आशीष मिश्र के घर के बाहर गिरफ्तारी का नोटिस चिपका आई थी विराम। जब सर्वोच्च न्यायालय ने उसकी गिरफ्तारी की बाबत पूछा तो उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा कि पुलिस ने उसे हाजिर होने का नोटिस दिया है कॉमा अगर हाजिर नहीं हुआ तो आगे कार्रवाई करेंगे विराम। फिर अदालत ने उत्तर प्रदेश सरकार से पूछा है कि इस मामले की जांच किससे कराई जा सकती है विराम।
वहां के पुलिस महानिदेशक को निर्देश दिया है कि जब तक जांच समिति अपना काम शुरू नहीं करती कॉमा तब तक वे साक्ष्यों की सुरक्षा का ध्यान रखें विराम पैरा। यह छिपी बात नहीं है कि लखीमपुर खीरी में गाड़ियों से रौंद दिए गए चार लोगों और भीड़ हिंसा में मारे गए चार अन्य लोगों की मौत को लेकर उत्तर प्रदेश पुलिस शुरू से शिथिलता बरत रही है विराम स्टॉप। फ्रेंड्स, PDF का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको हमारी डिक्टेशन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर दें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आपके अपने चैनल online learning steno में सबसे पहले मिल सकें। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।